अजमीर जुलक अलेक्टरेट में आज उप्खंड इस तरिये जन सुनवाई का आयोजन किया गया उप्खंड अधिकारी महवीर सिंग के निर्देशन में आयोजित जन सुनवाई में 23 प्रकरण सामने आए जिन मेंसे 8 का निस्तारंण मौके पर अधिकारियों से वारता कर किया गया और बाकी प्रकरण को लेकर समपर्क पोर्टर पर डालते हुए अधिकारियों को निर्देश इत किया गया है कि वो इने समय रहते इनका समाधान करें और साथ ही पुराने पेंडिंग मामलों को लेकर भी जन सुनवाई में विचारवी मर्श किया गया ग्यारा प्रक्रण ऐसे है जिससे परिवादी संतुष्ट नहीं थे उने से चार के प्रक्रणों को निस्तारित किया गया और उहें संतुष्ट किया गया तो वहीं अन्य प्रक्रणों को लेकर भी जल्द ही समाधान के निर्देश दिये गए हैं आपको बता दें कि इस अजन्द सुनवाई में पुशकर विधायक सुरेश रावत भी पहुँचे जिनोंने अपने क्षेतर की विभिने समस्याओं के साथ ही प्रिशासन पर लापरवाही का आरोप लगाया उन्होंने कहा कि विसलपुर का पानी परियाप्त है इसके बावजूद भी शेतर में पानी की सप्लाइन नहीं दी जा रही सड़के खराब है और अन्य कई मामले ऐसे हैं जिनमें जन्ता को राहत नहीं मिल पा रही इन सभी समस्याओं को लेकर आज उफखंड अधिकारी को दिशा निर्देश देने के साथ ही समस्याओं भी बताई गई उफखंड अजमेर की उफखंड इस्तरिय जन सुनवाई एम सप्रक्ता समीती की बैठक का आयोधन जो है यहाँ पर अभी किया गया ज़यारा बजे से इसमें कुल 23 परकंड जो है वो अलग-अलग विभागों के परिवाद की रूप में फ्राप्त हुए उनमें से आठ जो परिवाद हैं उनका मोक्य पर इनिस्तान कर दिया गया और से फरकंड जो है उनसे विभागों से जो है वो उसमें कारवाई करने के लिए direction दिये गए हैं साथ ही उनको जो संपर्क पोर्टल है उस पर भी उनको अप्लोड किया गया है जन सुनवाई में जो है सभी जो ब्लोक इसली अधिकारी है वो इसमें उपस्तित रहे इसले समय में जो संपर्क पोर्टल पर परिवाद दर्ज हुए थे और जिनके निस्त से तरिश्टन से परिवादी है वो इसले संतुस्त थे कुल ग्यारा ऐसे एसले संतुस्त दू परिवादी है उनके प्रकरणों का भी जो है इसलेशन किया गया और जो पस्तृतजЭ आधिकारी थे उनसे रिपोर्ट लेकर पर कोँमें से चार परेकर पड्करणों के और दर् ज्यादा तर जो मामले हैं वो पंचाहिती राज, राजस्त और अजमेज विकास प्रादीकन से संबंदित इस्यूस थे इन में से कुछ जो है वो पैंशन से संबंदित हैं, कुछ विरासत के म्यूटेशन के मेटर हैं और कुछ लो लाइन डिपार्टमेंट्स हैं, जैसे PWD हैं, VSTD हैं, ABBNL और TATA POWER